तो ये T nine ultra smart watch, जैसे मैंने यहाँ पे इस स्मार्ट वॉच का ब्लूटूथ यहाँ पे एक्टिवेट किया, ब्लूटूथ हमारा स्मार्ट वॉच में एक्टिवेट हो गया है। उसके बाद जैसे मैंने यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक किया है, इस स्मार्ट वॉच को इससे कनेक्ट करने के लिए सेट के ऑप्शन के ऊपर जैसे क्लिक करते होंगे आप लोग, इसके ऊपर आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक किया तब पर भी यहाँ पर जो आप लोग का स्मार्ट वॉच इस स्मार्ट वॉच से यहाँ पर कनेक्ट ही नहीं हो पा रहा होगा। यहाँ पर आप लोग को नेम ही यहाँ पर जो शो नहीं हो पा रहा होगा। तो आप लोग यहाँ पर किस तरीके से जो है करके आप लोग अपने स्मार्ट वॉच यहाँ पर नेम को यहाँ पर कर सकते हो, इसके लिए आप लोग यहाँ पर इस वीडियो को यहाँ पर देखना होगा लास्ट तक। सो हेलो फ्रेंड्स, तो अगर क्या आप लोग को भी स्मार्ट वॉच में इस T900 Ultra आप लोग का स्मार्ट वॉच कनेक्ट नहीं हो पा रहा है स्मार्टफोन से, अगर आप लोगों ने ब्लूटूथ को भी यहाँ पर अनेबल कर लिया है तब पर भी आप लोग का स्मार्ट वॉच उस ऐप से यहाँ पर कनेक्ट कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, आप लोग का smart watch T nine hundred ultra smartphone से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो आप लोग किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो अगर अगर आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो 100% आप लोग भी अपने स्मार्ट वॉच को कनेक्ट कर सकते हो स्मार्टफोन से। और अगर आप लोग का स्मार्ट वॉच कनेक्ट नहीं हो पा रहा होगा तो अगर आप लोग इस वीडियो को देखोगे तो आप लोग का प्रॉब्लम भी यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर न्यू हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन बेल बटन दबाकर उसे ऑल पर सेलेक्ट कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर आप लोग भी अपने स्मार्ट वॉच के यहाँ पे ब्लूटूथ को एक्टिवेट करते होगे तो आप लोग का होता क्या होगा, आप लोगों ने अपने स्मार्ट वॉच को ब्लूटूथ को तो यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया है, तो यहाँ पर अगर आप लोगों ने स्मार्टफोन से यहाँ पर कनेक्ट कर रहे होगे तो मैं तो यहाँ पर स्मार्ट वॉच से कनेक्ट कर रहा हूँ, तो अगर आप लोग अपने भी स्मार्टफोन से कनेक्ट कर रहे होगे तो आप लोग को इसी तरीके का यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा होगा। यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से आ रहा होगा। अगर आप लोग इसके ऊपर भी यहाँ पर क्लिक कर देते होगे ना T900 Ultra के ऊपर, तब पर भी आप लोग का यहाँ पर स्मार्ट वॉच यहाँ पर ये कनेक्ट नहीं हो पा रहा होगा। तो यहाँ पर मैंने इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दिया है। जैसे मैंने यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हो ट्राई टू कनेक्ट लिखा हुआ यहाँ पर आ रहा है, पर यहाँ पर जो है ये स्मार्ट वॉच कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। जैसा कि आप लोग अभी यहाँ पर देख सकते हो इस स्मार्ट वॉच कितना आप लोग यहाँ पर कोशिश कर रहे हो, ट्राई भी कर रहे हो, यहाँ पर स्मार्ट वॉच भी यहाँ पर ट्राई कर रहा है, यहाँ पर आप लोग का स्मार्टफोन भी ट्राई कर रहा होगा इस स्मार्ट वॉच से कनेक्ट होने का, बट यहाँ पर फेल हो जा रहा होगा क्योंकि आप लोग का स्मार्टफोन में एक सेटिंग्स यहाँ पर नहीं किया गया है, या आप लोगों ने स्मार्ट वॉच को एक ऐसा चीज़ यहाँ पर नहीं किया जिससे कि आप लोग का वेटिंग टाइम आउट यहाँ पर दिखा रहा है और आप लोग का स्मार्ट वॉच इससे कनेक्ट नहीं हो पा रहा है और यहाँ पर डिवाइस डिसकनेक्टेड आ रहा है। तो अगर आप लोग का ऐसा आ रहा है तो देखो आप लोग यहाँ पर करना क्या है। सबसे पहले तो आप लोग को एक काम करना है, सिंपली आप लोग को सेटिंग्स ऑप्शन के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। तो ये रहा मोर का ऑप्शन, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद जो आप लोग को सॉरी फ्रेंड्स सेटिंग्स आप लोग को यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन नहीं है, आप लोग को यहाँ पर जो है ऐप्स में आप लोग यहाँ पर दिया गया होगा। आप लोग को यहाँ पर सिंपली करना क्या है, इस एरिया आप लोग को यहाँ पर रिसेट के ऑप्शन के ऊपर आप लोग को क्लिक कर देना है, यस के ऊपर क्लिक कर देना। अभी ये जो स्मार्ट वॉच है पूरी तरीके से यहाँ पर रिसेट लग चुका है। आप लोग को एक बार ज़रूर इस स्मार्ट वॉच को रिसेट करना है तो ही आप लोग का प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो पाएगा। अब जैसे स्मार्टफोन वॉच रिसेट होगा उसके बाद जो है आप लोग का स्मार्ट वॉच इस तरीके से ब्लूटूथ जो एक्टिवेट हो जाएंगे। आप ब्लूटूथ एक्टिवेट हो जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हो रीसेट होने के बावजूद भी यहाँ पर जो बहुत फास्टली ये स्मार्ट वॉच यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। T900 Ultra यहाँ पर आ चुका है, टाइम भी यहाँ पर जो सही हो चुका है। तो मेरा तो यहाँ पर कनेक्ट हो गया।
आप लोग अगर अपने SMARTWATCH को रीसेट भी कर रहे होंगे ना, तब पर भी आप लोग का कनेक्ट नहीं हो पा रहा। तो उस प्रॉब्लम में आप लोग यहाँ पे क्या करना है, आप लोग देखो इस वीडियो को, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर देखो जैसे आप लोग का SMARTWATCH रीसेट भी कर दिए तब पर भी आप लोग आप लोग का कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। मैं आप लोग को बताता हूँ आप लोग को यहाँ पर करना है क्या। सबसे पहले मैं पूरी तरीके से इसे यहाँ पर ऑफ कर देता हूँ। अब देखो क्या चीज़ आप लोग करते हो, पहले मैं, मैं वो बता देता हूँ और क्या चीज़ आप लोग को यहाँ पर करना चाहिए इसे एक्टिवेट करने से पहले, तो मैं यहाँ, यहाँ पर आप लोग को बताता हूँ। आप लोग यहाँ पर क्या करते होगे, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर सिंपली इसको ऊपर ओपन करते होगे तो यहाँ ये ओपन हो रहा है हमारा। आप लोग ये जरूर काम करते होगे तो ही आप लोग का यहाँ पर SMARTWATCH Connect नहीं होता होगा। उसके बाद हो सकता है आप लोग इस SMARTWATCH का ब्लूटूथ को भी यहाँ पर एक्टिवेट कर दोगे, या तो आप लोग नहीं करते होगे। आप लोग यहाँ पर ब्लूटूथ एक्टिवेट कर देते होगे कोई कोई, उसके बाद और उसके बाद सेट के ऑप्शन के ऊपर आप लोग सिंपल यहाँ पर क्लिक करते होगे, देन आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर देते होगे। उसके बाद यहाँ पर स्कैन होता जा रहा होगा, आप लोग देखते जा रहे होगे, ये आप लोग यहाँ पर घूमते जा रहा है, आप लोग देख रहे हो। अब इसके ऑप्शन के ऊपर आप लोग यहाँ पर क्लिक करते होगे, बट उसके बाद जो आप लोग का यहाँ पर SMARTWATCH Connect ही नहीं होने लगता होगा। बाई चांस कभी कभी हो ही जाता है कनेक्ट, या आप लोग का आधा दूर होता होगा कनेक्ट, उसके बाद आप लोग का ये SMARTWATCH Connect ही नहीं हो रहा होगा। जैसे कि अभी आप लोग यहाँ पर देखते रहे हो, ट्राई टू कनेक्ट यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, बट ये कनेक्ट ही यहाँ पर नहीं हो पा रहा है। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये SMARTWATCH Connect ही नहीं हो पा रहा होगा। और आप लोग को अब यहाँ पर करना क्या चाहिए SMARTWATCH को कनेक्ट करने के लिए, आप लोग अब यहाँ पर देखो आप लोग यहाँ पर क्या क्या करना है। सबसे पहले आप लोग को अपने SMARTWATCH T900 Ultra को रीसेट करना है। अगर आप लोग के पास T900 Ultra है, T800 Ultra है, T800 Ultra 2 SMARTWATCH या वॉच एट अल्ट्रा है, कोई भी SMARTWATCH है कनेक्ट नहीं हो पा रहा है इस ऐप से या अदर ऐप से, तो उसके पहले आप लोग को SMARTWATCH को रीसेट करना होगा, जैसे कि मैंने अभी आप लोग को करके दिखाया। रीसेट करने के बाद आप लोग को सिंपली इस SMARTWATCH में फ्लाइट मोड को एक बार एक्टिवेट कर देना है, फिर उसके बाद आप लोग को डीएक्टिवेट करना है। उसके बाद ऑटोमेटिक से आप लोग का ये SMARTWATCH में ब्लूटूथ यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखो आप लोगों को करना है क्या, उसके बाद अगर आप लोग स्मार्टफोन से कनेक्ट कर रहे हो तो पहले तो आप लोग उसका ब्लूटूथ का एक्टिवेट करो। ब्लूटूथ एक्टिवेट जैसे आप लोग का हो जाएगा, उसके बाद आप लोग को सिंपली यहाँ पर जो है इस एप्लीकेशन के ऊपर सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना। अब जैसे आप लोग यहाँ पर इसे ओपन करोगे उसके बाद आप लोग को सिंपली अपने SMARTWATCH को थोड़ा यहाँ पे क्लोज लेके आ जाना है, क्योंकि इन सब SMARTWATCH का रेंज बहुत ज़्यादा यहाँ पे कम रहता है, फाइव टू सिक्स मीटर तक यहाँ पर ब्लूटूथ का यहाँ पर डिस्टेंस यहाँ पर रहता है, उसीलिए। अब यहाँ पर देखो सेट का ऑप्शन के ऊपर जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे इसके option experience more feature, device disconnected यहाँ पर लिखा है आ रहा है, इसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखो ये इस तरीके से यहाँ पर ये लोडिंग लेगा, तो यहाँ पर आप लोग को इसे यहाँ पर घूमने देना है जब तक आप लोग का SMARTWATCH इस स्मार्टफोन में यहाँ पर शो नहीं कर जाता, या आप लोग का SMARTWATCH में भी यहाँ पर शो नहीं कर जाता। तो यहाँ पर तो मैं यहाँ पर SMARTWATCH यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर देखो अब क्या हुआ, यहाँ पर जो SMARTWATCH आगे में है उसका रीडिंग ना, ना लेके जो SMARTWATCH मैंने दूर रखा है उसका यहाँ पर ये रीडिंग यहाँ पर दिखा रहा है। और आप लोग के साथ भी ऐसा हो रहा है, सिंपली फिर से आप लोग यहाँ पर कट करना है। कट करने के बाद आप लोग को दोबारा वहाँ पर जो है यहाँ पर एक्टिवेट कर देना है। अब यहाँ पर देखो इसको फिर से हम लोग यहाँ पर जो इस तरीके से यहाँ पर इसको एक्टिवेट करेंगे। बहुत लोग का यहाँ पर ये प्रॉब्लम जरूर आ रहा है। अगर आप लोग का स्मार्ट वॉच एक बार यहाँ पर कनेक्ट हो, हो जाएंगे, उसके बाद जो आप लोग को फिर से यहाँ पर जो है अपडेट कर लेना होगा स्मार्ट वॉच को। यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं नॉइज फिट आर्क यहाँ पर दिखा रहा है। तो यहाँ पर ये तो हमारा डिवाइस नहीं है, हमारा डिवाइस कौन सा है, T900 Ultra smart watch है। तो यहाँ पर वो आना चाहिए था, बट यहाँ पर आ नहीं रहा है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर करना क्या होगा, इसे हम लोग को ऑफ करना होगा। उसके बाद हम लोग यहाँ फिर से यहाँ पर ट्राई करेंगे। तो उसके लिए हम लोग सिंपली इसे ऑफ कर देते हैं। अब यहाँ पर देखो फिर से आप लोग को यहाँ पर ओपन करना है। ऐसा चक्कर आप लोग को बार बार अगर नहीं लगाना है तो आप लोग को एक बार जैसे कनेक्ट हो जाएगा स्मार्ट वॉच, उसके बाद आप लोग को वहाँ पर एक दिन तक स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करे हुए रखना है या एक दो घंटे तक। उसके बाद आप लोग को सिंपल उस स्मार्ट वॉच को अपडेट कर देना होगा। मैं बता दूंगा किस तरीके से अपडेट करना है। फिर से हम लोग इसके ऊपर क्लिक करते हैं फाइनली, और हम लोग यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर देख सकते हो T900 Ultra आ चुका है। इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप लोग को यहाँ पर थोड़ा वेट करना होगा एंड थोड़ा आप लोग को क्लोज लेके आ जाना होगा स्मार्ट वॉच को, जैसे कि ये स्मार्ट वॉच से यहाँ पर कनेक्ट हो जाए तुरंत। ट्राई टू कनेक्ट लिखा हुआ आ गया है, ब्लूटूथ केस कनेक्शन इस तरीके से लिखा हुआ आ गया है। इसे जब तक ये स्मार्ट वॉच में यहाँ पर कंप्लीट नहीं लिखा हुआ आएगा तब तक आप लोग का नहीं होगा। हो सकता है आप लोग का एक दो यहाँ पर कंप्लीट लिखा हुआ आता होगा, तब पर भी आप लोग का स्मार्ट वॉच ये कनेक्ट नहीं हो पा रहा। अब देख सकते हो एक भी यहाँ पर कंप्लीट लिखा हुआ यहाँ पर नहीं आ पा रहा है। तो हम लोग यहाँ पर थोड़ी देर वेट करें। यहाँ पर देखो टाइम आउट यहाँ पर बता रहा है। फिर से आप लोग को इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसी तरीके से आप लोग को करना होगा अगर आप लोगों ने इस स्मार्ट वॉच के यहाँ पर परचेज किया। एक बार जब इसे स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो जाता है आप लोग के स्मार्टफोन से तो बहुत फास्ट यहाँ पर ये पेयर होता है। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो ये स्मार्ट वॉच यहाँ पर कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, ना तो इसके नहीं। If you can not scan device please try restarting and reboot click. तो आप लोग को यहाँ अगर कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो सिंपली यहाँ पर ये बता रहा है कि आप लोग को सिंपली रिबूट करना होगा अपने स्मार्ट वॉच को। चलिए हम लोग इसे यहाँ पर इस तरीके से ऑफ कर देते हैं। तो ये तो हमारे स्मार्ट वॉच ऑफ हो गया। हम लोग इसमें भी यहाँ पर जो ऐप्स को इस तरीके से एक्टिवेट कर देते हैं। अब एक क्लिक ही करेंगे तो हमारे स्मार्ट वॉच यहाँ पर जो एक्टिवेट हो जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ऑन हो गया है। ये तो हमारे स्मार्ट वॉच रिस्टार्ट हो गया, ब्लूटूथ भी इसका एक्टिवेट हो गया है। अब हम लोग फाइनल इसके ऊपर यहाँ पर चले आते हैं। तो फिर से इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब देखते हैं कि हमारा स्मार्ट वॉच में T900 Ultra यहाँ पर आता है भी या नहीं। तो यहाँ पर बहुत लेट लगेगा फ्रेंड्स, आप लोगों को काफ़ी यहाँ पर टाइम लगने वाला है। इसके ऊपर सिंपली क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पर ट्राई टू कनेक्ट लिखा हुआ आ रहा है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं क्या ये स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो पा रहा है या नहीं। आखिर में यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रहा है इसमें देख सकते हो, स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो गया, कंप्लीट यहाँ पर लिखा हुआ आ गया, दूसरा भी कंप्लीट हो गया। ध्यान से देखो आप लोग यहाँ पर, तो आप लोग समझ गए आखिर में आप लोग को करना क्या है। मैं मानता हूँ कि वीडियो काफ़ी यहाँ पर लंबा हो जाता है, आप लोग यहाँ पर शॉर्ट वीडियो देखना पसंद करते हो, पर अगर आप लोग यहाँ पर 60 सेकंड में ही सीख जाओगे तो वैसा तो यहाँ पर नहीं होने वाला। आप लोग अधूरा इन्फॉर्मेशन को ले जाओगे, उसीलिए आप लोग यहाँ पर पता नहीं कर पाओगे। तो अगर आप लोग वीडियो को देखोगे लास्ट तक, मेरा अगर वीडियो को देखोगे तो आप लोग का हर प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे।
ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कि जो कि आप लोग का सॉल्व नहीं हो पाया होगा। आप लोग हो सकता है मैं यहाँ पर टेन मिनट्स का यहाँ पे वीडियो को बनाता हूँ, पर आप लोग यहाँ पर वन मिनट्स या टू मिनट्स यहाँ पर देखते होगे। अगर आप लोग पूरा वीडियो देखोगे डिटेल्स तक तो ही आप लोग समझ पाओगे ना। मैं बार बार बोलता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखो, पर कोई मेरा वीडियो को यहाँ पर लास्ट तक नहीं देखता है और उसके बाद जैसे वो जाते हो अपने स्मार्ट वॉच में उसे अप्लाई करने के लिए, वो उसका होता ही नहीं होगा। होगा क्यों? आप लोगों ने वीडियो को तो लास्ट तक नहीं देखा, अधूरा देखा, उसीलिए आप लोग का अधूरा कनेक्ट हुआ। अगर जो इस वीडियो को यहाँ पर लास्ट तक देखा होगा उसका जरूर ये कनेक्ट हो गया। अब मैं बात बताता हूँ आप लोग को कनेक्ट कैसे करते हैं। जब आप लोग का स्मार्ट वॉच स्कैन के ऊपर क्लिक करते हुए स्कैन नहीं हो पा रहा होगा तो सिंपली आप लोग को करना क्या है, एक बार अपने स्मार्टफोन को इस तरीके से कट करके पूरी तरीके से आप लोग को बैकग्राउंड क्लियर कर देना है। उसके बाद अपने स्मार्ट वॉच को लेना है T900 Ultra को, उसे एक बार आप लोग को सिंपली ऑफ कर देना। अब जैसे आप लोग उस स्मार्ट वॉच को ऑफ कर दोगे, ऑफ करने के बाद आप लोग को फिर से स्मार्ट वॉच को ऑन करना है। उसके बाद आप लोग कनेक्ट करो, हंड्रेड परसेंट आप लोग का बहुत फास्टली यहाँ पर स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो जाएंगे। जिसे देख सकते हो ये स्मार्ट वॉच पूरी तरीके से कनेक्ट हो गया। अब जैसे आप लोग के स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो जाएंगे उसके बाद जो आप लोग को ओ टी ए अपग्रेड के ऊपर क्लिक करके यहाँ से जो है आप लोग के स्मार्टफोन को स्मार्ट वॉच को अपडेट कर देना है। अब जैसे आप लोग स्मार्ट वॉच को अपडेट कर दोगे उसके बाद जो आप लोग का बहुत फास्टली यहाँ पर जो कनेक्ट होगा। तो हम लोग इस यहाँ पर वेस्ट अवे का फीचर को यहाँ पर ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर टाइमिंग को यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ। तो ये हमारा यहाँ पर टाइमिंग आप सेलेक्ट हो गया। आप लोग भी इसी तरीके से करके यहाँ पर ऑन कर सकते हो। Raise to wake alarm sedimentary reminder यहाँ पर देख सकते हो। जैसे आप लोग का स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पर T900 Ultra लिखा हुआ आ जाएंगे। और जैसे आप लोग ये स्मार्ट वॉच इससे कनेक्ट हो जाएंगे तो आप लोग का यहाँ पर जो क्रॉस वाला यहाँ पर एरो रहता है वो आप लोग का यहाँ से हट जाएगा। तो इसी तरीके से करके आप लोग अपने स्मार्ट वॉच का इस प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching.